पर नमस्ते भाई साब आज हवलदार जी बहुत गुस्ते में है ज्यान से जाहिए अच्छा ओलदार जी ओलदार जी क्या मैं अंदर आ सकता हूं आईए बैठिये ओलदार साब क्या सोच रहे हो मैं सोच रहा था कि चोरी जिस कम्रेम हुई वहां कोई सोया वा था सोया था तो फिर आहट से जगा क्यों नहीं जरूर चोर कोई गर का बेदू था आप कब आये मैं तो अब यह बाय हूं ओ अभी आये हैं वैसे आपका आना क्यूं हुआ अरे ओलदार साब मेरे गर के पेड़ से बील चोरी होगे बील गर्मियों के मौसम में बील की चोरी यह हुई ने बात यह है दिलचस्प केस अब आएगा मज़ा आप रपट लिखवाईए आ तो लिखो रपट आपका नाम असू बापका नाम सासू रहन कीजिए बाई साब इस तरह रिस्टू से खिलवार नहीं सासू को सासू रहने दीजिए गाउं का नाम गाउं का नाम अंडी सर जो मेरे दोस्त यह पुलिस सोकियत सख्करपूर कितने बिल चोरी हुए 10 10 चोरी कितने बज़े के बीच हुई दोपर हिमें 12 से 6 मिज़े के बीच मैं अब कितने बज़े हैं शाब अब तो 11 वज़े 11 बज़े हैं तो आज फिर गर्मी पढ़ने वाली है आज पिर चोरी होने वाली है जल्दी कीजिया आप यहां क्या कर रहे हैं सुनो सुनो कितने भील हैं आपके पेड़ पर साब भी पेड़ को पूरा सो भील ही सो तो ऐसा करना जाते ही उन पर संख्या लिख देना एक दो तीन चार इस तरह से सो तक फिर तोरी नहीं होगी फिर देखेंगे और सुनो हाँ आपके घर में कोई कुट्ता है हाँ है जर्मन से पट है तो उसको पेड़ से बांदेना है ना और जागते वे रहना है मैं एक वजयाओंगा सही टाइम पर तो और को रंग्या हत्तु पकड़ेंगे हाँ सरका तो अब मै जयूं हुजूर्ण हाँ आप रवानगी ले सकते हैं अ जुआ कि पदेगा हैं